हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shivcoachingclasses पर स्वागत है। Class-12 chemistry NCERT chapter second में आज का टॉपिक है सांद्रता के आधार पर विलयन के प्रकार। इसके पहले पदार्थ की अवस्था के आधार पर विलयन के प्रकार हमने देखा था, जिसमें प्यारे भाइयों तीन प्रकार थे, गैसीय विलयन, द्रव विलयन और ठोस विलयन। मतलब विलयन ये नहीं है कि केवल द्रव अवस्था में होता है, वो ठोस अवस्था में भी हो सकता है। विलयन कहलाता क्या है कि दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को हम विलयन कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यदि जल में हम नमक मिला दें तो विलयन का निर्माण हो जाता है। तो हमने पदार्थ की अवस्था के आधार पर विलयन के प्रकार को समझा दिया था, जो कि प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। न्यू बैच 2021-22 का अलग से प्लेलिस्ट बना दिया हूं, जहां पर आप देख सकते हैं डेली वीडियो अपलोड होते हैं और वहां पर ऐड हो जाते हैं, आप वीडियो देखते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं सांद्रता के आधार पर विलयन के प्रकार। तो सांद्रता है क्या प्यारे भाइयों? सबसे पहले तो सांद्रता ही समझना है कि सांद्रता कहलाता क्या है। सांद्रता का मतलब ये होता है प्यारे भाइयों कि एकांक आयतन में कितना पदार्थ उपस्थित है। जैसे आपके पास एक गिलास पानी है, उसमें पदार्थ की मात्रा कितनी है, ये सांद्र कहलाता है, जिसका इकाई होता है ग्राम प्रति लीटर। मतलब एकांक लीटर कोई आपके पास मान लीजिए द्रव है, उसमें कितना ग्राम अन्य पदार्थ मिला हुआ है, उस पदार्थ की मात्रा ही उसकी सांद्रता कहलाएगी। जैसे एक गिलास में आप 10 ग्राम भी चीनी डाल सकते हैं और लगभग 200 ग्राम भी चीनी डाल सकते हैं, वो सांद्रता कहलाएगा। जिसमें चीनी अधिक होगी उसकी सांद्रता अधिक होगी प्यारे भाइयों, जिसमें चीनी कम है उसकी सांद्रता कम है। जैसे सिंपल तरीके से यहाँ पर दो बीकर आपको दिख रहे हैं, दोनों बीकर में मान लीजिए जल भरा हुआ है और रेड कलर से प्यारे भाइयों इस पे चीनी हमने दर्शाया है, तो इसमें चीनी की मात्रा कम है, थोड़ा सा कम है, तो इसकी सांद्रता कम होगी। और प्यारे भाइयों इसमें चीनी की मात्रा अधिक है दूसरे बीकर में, इसमें सांद्रता अधिक होगी। और जिसमें सांद्रता कम है मतलब विलेय पदार्थ की मात्रा कम है, वो कहलाता है तनु विलयन, और जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक है वो कहलाता है सांद्र विलयन। सांद्रता के आधार पर विलयन को पांच भागों में बांटा गया है। पहला है सांद्र विलयन, दूसरा है तनु विलयन, संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन, अतिसंतृप्त विलयन। धीरे धीरे करके पांचों को बखूबी समझाने की कोशिश करूंगा, आप लोग अच्छे से समझने की कोशिश करें। सांद्र विलयन, तनु विलयन, संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन और अतिसंतृप्त विलयन कितने भागों में बांटा गया है? पांच भागों में बांटा गया है। तो दो आपको तो बहुत आसानी से याद हो जाएगा। तनु विलयन, तनु विलयन जिसमें विलेय की मात्रा बहुत कम होती है वो तनु विलयन कहलाता है, और जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक होती है अर्थात विलायक की तुलना में कम होती है, ऐसा नहीं है कि विलायक से अधिक हो सकती है। देखिए मुख्य रूप से किसी भी विलयन के दो घटक होते हैं, एक विलेय जिसको मिलाया जाता है और एक विलायक जिसमें मिलाया जाता है। जैसे पानी में हम शक्कर मिला रहे हैं तो पानी एक विलायक हो गया, शक्कर एक विलेय हो गया। तो जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा कम होती है उसे हम तनु विलयन कहते हैं, और प्यारे भाइयों जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा ज्यादा होती है उस सांद्र विलयन कहलाता है। सिंपल तरीके से आप डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं।
चीजें क्लियर। जैसे मैं बात करता हूं, इस पे कितना है, दो लीटर आपके पास एच टू ओ है यानी पानी है, इसमें मात्र दस ग्राम, दस ग्राम क्या मिला हुआ है, चीनी, यानी आपका शक्कर, यहाँ पर आप लिख सकते हैं दस ग्राम शक्कर मिला हुआ है। यहाँ पर भी प्यारे भाइयों दो लीटर ही एच टू ओ है, क्या है, दो लीटर एच टू ओ है, लेकिन यहाँ पर जो शक्कर है वो लगभग प्यारे भाइयों दो सौ पचास ग्राम यानी एक पाव मान लीजिए मिला हुआ है। तो ये सांद्र कहलाएगा, मतलब गाढ़ापन ज़्यादा हो जाएगी और ये बिल्कुल पतला रहेगा प्यारे भाइयों, जिसे सीरा का निर्माण करते हैं। आप गुलाब जामुन बनाते समय सीरा, सीरा देखे होंगे प्यारे भाइयों, लगभग लगभग थोड़ा सा रेशियो डिफरेंस होता है, बाकी आपका चीनी का मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो सांद्र विलयन कहला जाता है, ठीक है। और ये तनु में मतलब बहुत कम मात्रा, अल्प मात्रा में यदि चीनी मिला हुआ है तो वो तनु विलयन कहलाएगा। तो सिंपल तरीका से समझ गए कि तनु विलयन क्या है, जिस विलयन में विलेय की मात्रा विलायक की अपेक्षा बहुत कम होता है, अत्यंत कम होता है, ना के बराबर होता है, सूक्ष्म मात्रा में होता है, वो तनु विलयन कहलाता है। वहीं पे यदि सांद्र विलयन की बात करें प्यारे भाइयों, तो वह विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा थोड़ी अधिक होती है सांद्र विलयन कहलाता है। ये तो सिंपल तरीके से आप नॉर्मल परिभाषा से समझ गए कि तनु और सांद्र, जिसमें विलेय की मात्रा अल्प बहुत कम वो तनु, और जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक होती है वो सांद्र विलयन कहलाता है। इसके बाद बात करते हैं प्यारे भाइयों संतृप्त विलयन। संतृप्त जैसे बात करते हैं, जब आप लोग यानी मान लीजिए खाना खाते हैं और खाना में कोई भी भोजन मतलब स्वादिष्ट लगता है और आपका पेट फुल हो जाता है, तब आप कहते हैं कि हम आज के इस खाना से संतृप्त हो गए, मतलब पूर्ण रूप से हमारा पेट भर चुका है, मतलब जितनी क्षमता थी प्यारे भाइयों उतना हमने ले लिया है, अब हम कंफर्ट हैं। खाना खाने में आपकी क्षमता चार रोटी है तो चार रोटी आपने खा लिया, आप संतृप्त हो गए, मतलब आप संतुष्ट हैं उस चीज़ से कि हम हमको जितना खाना था उतना हमने भोजन ग्रहण कर लिया। उसी प्रकार से संतृप्त विलयन है, आपके पास विलायक है, विलायक में जितना घोलने की क्षमता है कि मान लीजिए हमारे पास दो लीटर जल है, उसमें हम ढाई सौ ग्राम ही शक्कर घोल सकते हैं, इससे और अधिक मात्रा में यदि डाल दें तो ये नहीं घुल सकती, तो वो कहलाती है संतृप्त विलयन। मतलब प्यारे भाइयों आपके पास एक विलायक है और उसमें विलेय पदार्थ की मात्रा मिलाते जाएं मिलाते जाएं, एक ऐसी स्थिति आ जाए कि अब और इससे अधिक हम नहीं घोल सकते, वह स्थिति कहलाता है संतृप्त विलयन। तो यहां पर परिभाषा समझने की कोशिश करें कि वह विलयन जिसमें किसी निश्चित ताप पर विलेय की और अधिक मात्रा ना घोली जा सके उसे हम कहते हैं संतृप्त विलयन। तो संतृप्त विलयन समझ गए प्यारे भाइयों, संतृप्त विलयन क्या है, जिसमें और अधिक, जैसे आपके पास टारगेट है चार रोटी खाने का, तो आपने एक खाया, दो खाया, तीन खाया, चार खाया। अब एक ऐसी स्थिति आ गई भैया कि अब हम नहीं खाएंगे, हाँ खा तो सकते हैं लेकिन यदि इससे ज्यादा हमने खाया तो हमें नुकसान हो सकता है या हमारे शरीर को क्षति हो सकती है। उसी प्रकार से यदि विलायक में और अधिक मात्रा में हम विलेय पदार्थ मिला दें तो वो फिर संतृप्त विलयन नहीं कहलाएगा।
उतना ही मिलाना है जितना उसके पास घोलने की क्षमता हो जाए। यदि आप प्यारे भाइयों पानी में नमक मिलाते जाएं तो एक ऐसी स्थिति आएगा कि कभी नमक घुलेगा ही नहीं, क्योंकि जितनी उसके पास क्षमता उतना नमक घोल लेगा, और जब तक घोल रहा है मतलब वो संतृप्त विलयन यदि अधिक मात्रा में मिला दिए तो फिर संतृप्त विलयन नहीं कहलाएगा। तो संतृप्त का अर्थ समझ गए कि एक ऐसा स्थिति हो जिसमें विलेय पदार्थ घुल जाए, उससे यदि अधिक विलेय पदार्थ मिला दें तो ना घुले, वो कहलाता है संतृप्त विलयन। अब बात कर लेते हैं असंतृप्त विलयन की। देखो संतृप्त का मतलब है अपने अकॉर्डिंग, अपने क्षमता के आधार पर आपने भोजन ले लिया, लेकिन असंतृप्त मतलब जैसे आप किसी भी शादी बारात में गए, खाना मान लो आपको संतुष्ट में नहीं मिला, आपके पास क्षमता था भैया कि आठ गोलगप्पे खाने के लिए, लेकिन आपको पांच ही मिले तो तीन गोलगप्पे खाली रह गया पेट। तो मतलब कहने का ये हुआ प्यारे भाइयों कि आपकी क्षमता के अकॉर्डिंग आपको भोजन नहीं मिल पाना। ऐसे विलायक में जितना उसके घोलने की क्षमता है विलेय पदार्थ की, उतना उसे विलेय पदार्थ ना हो पाना, वो असंतृप्त विलयन कहलाता है। जैसे हमने बताया कि एक लीटर पानी है, उसमें हम दो सौ ग्राम शक्कर मिलाना चाहते हैं कि दो सौ ग्राम वो घुल सकता है, लेकिन उसके जगह हमने सौ ग्राम ही मिलाया। उस स्थिति में प्यारे भाइयों वो पूर्ण रूप से है ना संतृप्त नहीं हो पाया, यानी सौ ग्राम की कमी रह गई। ऐसे विलयन को हम असंतृप्त विलयन कहते हैं। संतृप्त का मतलब एक फिक्स मात्रा जिससे और अधिक ना घोला जा सके, और असंतृप्त मतलब संतृप्त में से थोड़ा सा कम हो। हमने एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझा दिया, खाना आप भोजन करना चाहते हैं, चार रोटी आपके पास क्षमता है, लेकिन घर में दो ही रोटी बची है प्यारे भाइयों, तो आप असंतृप्त हैं, मतलब संतुष्ट नहीं है। उसी प्रकार से विलेय पदार्थ यदि हम सौ ग्राम मिलाना चाहते हैं और सौ ग्राम की जगह हम पचास ग्राम ही मिलाएं तो प्यारे भाइयों वो विलयन संतृप्त नहीं कहलाएगा, तो वो क्या कहलाएगा, असंतृप्त विलयन। मतलब समझें, थोड़ा समझने की कोशिश करें, बहुत सिंपल है। आपके पास क्षमता कितना है चार रोटी खाने का, तो आपने यदि चार रोटी खाए तो संतृप्त हो गए। यदि आप चार से कम खाए तो असंतृप्त हैं, मतलब आपका पेट फुल हुआ ही नहीं, आपको आपके अकॉर्डिंग भोजन मिला ही नहीं। लेकिन अति संतृप्त की बात की जाए, मतलब हमारे पास चार रोटी खाने की क्षमता थी, लेकिन यार दोस्तों ने एक रोटी एक्स्ट्रा खिला दिया, भले हमें उल्टी शुरू हो गई। तो स्थिति यहां पर यह बनती है प्यारे भाइयों कि जब आप पूर्ण रूप से अपनी क्षमता के अनुसार ले लेते हैं तो वो संतृप्त, कम हुआ तो असंतृप्त, और यदि क्षमता से भी ज्यादा एक्स्ट्रा हो गया, जिसे अपच की बीमारी भी कहते हैं प्यारे भाइयों, खाना, खाना ज्यादा खा लेने से पेट में अपच हो जाता है, तो वो हो जाता है अति संतृप्त। उसी प्रकार से यदि हम विलयन की बात करें, जैसे आपके पास ये विलयन है, इसकी क्षमता है यदि सौ ग्राम मिलाने की क्षमता कितनी है, सौ ग्राम घोलने की, यदि इससे नाइन्टी कर दिए तो क्या कहलाया, असंतृप्त, लेकिन इससे एक सौ दस कर दिए तो आस, अति संतृप्त विलयन कहलाया। तो तीन, तीन चीजें क्लियर हो गई भैया, संतृप्त विलयन, कि जिसमें विलेय की और अधिक मात्रा ना खोली जा सके वो संतृप्त है, और यदि विलेय की मात्रा भैया घोली जा सके, मतलब उसके क्षमता से कम है विलेय, तो असंतृप्त है, और यदि क्षमता से भी अधिक है प्यारे भाइयों, संतृप्त विलयन से भी अधिक विलेय पदार्थ की मात्रा है तो वो विलयन कहलाता है अतिसंतृप्त विलयन। तो इस प्रकार से आप सांद्रता के आधार पर पांचों प्रकार को समझे आपने, सांद्र विलयन, तनु विलयन, संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन, अतिसंतृप्त विलयन। अब ये जो प्रकार हैं पेपर में जिंदगी में कभी ना तो पूछे गए हैं ना तो पूछे जाएंगे, लेकिन आगे चलकर आप विभिन्न प्रकार के टॉपिक को क्लियर करेंगे जहां पर ये शब्द आपको देखने को मिलेंगे और वहां पर इसका अर्थ यदि आप समझ जाते हैं तो आपको कोई भी टॉपिक समझने में आसानी हो जाती है। अक्सर लोगों को समझ में क्यों नहीं आता? क्योंकि शब्दों का अर्थ पता नहीं होता। वो भी chemistry फिजिक्स की भाषा में यदि शब्दों का अर्थ पता है तो ना तो कोई थ्योरी कठिन है, ना तो कोई मान लीजिए आपका, अ, व्यंजक कठिन है प्यारे भाइयों, ना तो कोई न्यूमेरिकल कठिन है, बस शब्दों का अर्थ निकालना सीखे। तो आशा उम्मीद है छोटा सा वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।